दूद को दुखी करो तो दही बनता है और दही को सताने से मक्खन बनता है मक्खन को सताने से घी बनता है दूद से महेंगा दही है और दही से महेंगा मक्खन है और मक्खन से महेंगा घी है किन्तो इन चारों का रंग एक जैसा सपेथ है अब इसका आर्थ है कि बार-बार दुख और संकट आने पर भी जो इनसान अपना रंग नहीं बदलता समाज में उसका ही मुझे बढ़ता है दूद उपयोगी है किन्तो एक दिन के लिए फिर वो खडाप हो जाता है दूद में एक बून चांच डालने से वह दही बन जाता है जो केवल दो दिन में ही टिकता है दही का मंतन करने पर मखन बन जाता है और मखन तीन दिन तक ही टिकता है मखन को उबालकर घी बनता है और घी कभी खराप नहीं होता एक ही दिन में बिगणने वाले दूद में कभी नहीं बिगणने वालगी चुपा हुआ है इसी तरह दोस्तों आपका मन भी अथा सक्तियों से बढ़ा है उसमें कुछ सकारात्मक विचार डालो अपने आपको मतों अर्थार्थ चिंधन करो अपने जीवन को और तपाओ तब देखना आप कभी हार नहीं मानोगे वही सदा बहार व्यक्ति बन जाओगी नमस्कार